हलो प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी संचे का पाठ बारा पड़ेंगे पाठ बारा का शिर्षक है हमारा स्वतंत्रता दिवस इस पाठ का नाम क्या है स्वतंत्रता दिवस स्वतंत्रता दिवस मतलब समझते हो ना आप स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है हाँ 15 अगस्त को जो मनाया जता है उसे कहते हैं सवतंतरता दिवस चलो मैं पाठ स्टार्ट करने से पहले आपको पाठ 12 के शब्दार्थ समझा देती हूँ निकाल ये आप पाठ 12 के शब्दार्थ पेज नंबर 78 पे हाँ ध्यान से सुनना आप मैं समझा रही हूँ है ना पहला है क्रांती क्रांती कार्थ क्या होगा दबे हुए का विरोध क्रांती मतलब जब हमारी आवाज को कोई दबाता है तो उसके विरोध में जब हम लड़ाई करते हैं उसे बोलते हैं क्रांती अपनी आवाज उची उठाना किसी का विरोध करना उसे बोलते हैं क्रांती दूसरा है शहीद शहीद का अर्थ क्या होता है देश पर मरने वाला देखाएं न आपने बहुत सारे सैनिक हमारे भारत के सैनिक जो शहीद होते हैं तो शहीद किसे बोलते हैं जो देश पर देश की सेवा के लिए लड़ते लड़ते मर जाता है उसे कहते हैं शहीद मतलब देश पर मरने वाला अगला है स्वतंतरता स्वतंतरता मतलब क्या होता है आजादी हमारा देश अंग्रेजों की गुलामी से जब आजाद हुआ था न तो उसे क्या कहते हैं स्वतंतरता आंदोलन आंदोलन कार्थ होता है एकत्र होकर बदलाव लाने की कोशिश मतलब किसी भी चीज के खिलाफ हम आंदोलन शुरू करते हैं तो आंदोलन कार्थ होता है एकत्र होकर मतलब इखटा होकर एक जुट होकर किसी भी काम में बदलाव लाना एक अकेला व्यक्ति कभी भी किसी में बदलाव नहीं ला सकता है ग्रुप बनाकर इखटे होकर एक जूट होकर हम किसी काम के लिए प्रयास करते हैं तो हम उसमें बदलाव ला सकते हैं उसे कहते हैं आंदोलन अगला है सत्या ग्रह सत्याग्रह का मतलब होता है सच्चाई पर अडिक रहना अडिक मतलब इस्थिर रहना सत्याग्रह क्या बोलते हैं इसको सत्याग्रह मतलब सच्चाई पर अडिक रहना सच बात पर एक इस्थाई रुप से टिक कर रहना उसे बोलते हैं सत्याग्रह अगला है गुलाम, गुलाम का अर्था क्या होता है आधीन मतलब जब भारत देश अंग्रेजों का गुलाम था मतलब अंग्रेजों के अधीन था अंग्रेज लोग जैसा बोलते थे हमें उनकी आज्या का पालन करना पड़ता था उनकी बात मानना पड़ती थी तो हम अंग्रेजों के गुलाम थे, मतलब उनके आधीन थे अगला है मार्ग, मार्ग का अर्थ होता है रास्ता क्या होता है रास्ता, मार्ग मतलब होता है रास्ता अगला है ध्वज, ध्वज मतलब जंडा हमारा राश्ट्र द्वज देखा है ना आपने हम 15 अगस्त 26 जनवरी पे राश्ट्र द्वज फेहराते हैं तो वो द्वज मतलब क्या होता है जंडा आगए शवदार से समझ में ठीके शवदार से समझ में आगए आप पाठ निकाल लीजी आप पेज नमबर 76 पर पेज नमबर 76 पर निकालो पाठ 12 हमारे पाठ का नाम है स्वतंत्रता दिवस चलो अब मैं पाठ पढ़ाना स्टार्ट कर रही हूँ ध्यान से सुनना या ना दिल्ली के लाल कीले पर 15 अगस्त 1947 को पहली बार हमारा राश्ट्रे द्वज फेहराया गया दिल्ली के लाल कीले पर 15 अगस्त 1947 को पहली बार राश्ट्रे द्वज फेहराया गया इस से पहले सेकड़ो वर्ष हमारा देश गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था मतलब 15 अगस्त 1947 को जब हमारा देश आजाद हुआ तो आजाद होते ही सबसे पहले दिल्ली के लाल कीले पर राश्ट्रिद्वज फेहराया गया 15 अगस्त 1947 को जब देश आजाद हुआ उसके पहले हमारा देश सेकड़ो वर्ष मतलब कई सो सालों पहले से कई सो सालों पहले से हमारा देश गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था मतलब हम लोग अंग्रेजों के गुलाम थे गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए थे मतलब अंग्रेजों के गुलाम थे वो लोग जैसा बोलते थे हमें उनकी आग्या का पालन करना पड़ता था हमारे हाथ-पाउं बंधे हुए थे हम उनकी आग्या के बीना एक तिनका भी नहीं ला सकते थे है न, इसलिए इसे कहा गया है कि हमारा देश गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था गुलामी की जंजीरों को काटने के लिए हमारे देश के अंगिनत नौजवानों ने जान की कुर्बानिया दी मतलब गुलामी की जंजीरों को काटने के लिए मतलब हमारे देश को आजात कराने के लिए अंग्रेजों की आधीनता से स्वतंतर कराने के लिए हमारे देश के अंगिनत अंगिनत नोजवान मतलब जिनकी कोई गिनती नहीं की जा सकती अंगिनत मतलब क्या होता है जिनकी कोई गिनती नहीं की जा सकती ऐसे नोजवानों ने जान की कुर्बानी दी मतलब अपनी जान से हाथ धो बेठे अपने आपको देश के लिए कुर्ब जो लोग हमारे देश को आजात कराने के लिए अपने प्राणों को बलीदान कर चुके हैं, अपने प्राणों की बाजी लगा चुके हैं, उन शहीदों को हमारा देश कभी नहीं भूल सकता। आज बॉर्डर पर इतने सारे शहीद होते हैं सैनिक हमारे भारत के, तो क्या हम उन्हें भूल सकते हैं, क्या नहीं भूल सकते हैं, हम 15 अगस 26 जिनवरी पे एक राश्ट्री देश बक्ती गीत गाते हैं, कुछ याद उन्हें भी कर लो जो लोट के घर ना आए, है ना, गाते ह हम वो अला गित, ए मेरे वतन के लोगों, जरा आख में भर लो पानी, तो हम लोग उन्हें शहीदों को कभी नहीं भूल सकते हैं, जिनके बलीदानों से हमारा देश स्वतंत्र हुआ, जिनोंने हमारे देश को स्वतंत्र कराने के लिए अपनी जान तक गमा दी, उनके जान से हमारा देश स्वतंत्र हुआ, उन्हें हम कभी नहीं भूल सकते हैं, ठीकी, चलो अब इसके आगे पढ़ रहे हैं,